हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आज हम लोग बात करेंगे सरपंच के बारे में सरपंच की क्या की जुरूत क्यों पड़ी हमें बड़ी पंचायती राजविवस्ता के अंतर कर सरपंच की जुरूत क्यों पड़ी सरपंच का चुनाओ कैसे होता है सरपंच बनने के लिए कौ काँसी योगताय चाहिए और ऐस सरपंच के क्या क्या कारी होते हैं इन सब चीजों के बारे में इस सब टॉपिक में हम लुग डिसकुसन करेंगे तो सरपंच का बहुत ही जिम्मिदारी बहला पद होता है क्यों कि सरपंच ही होता है जो गाउं के अंदर सही हर एक व्यक्ति औ हर एक जाती धर्म के लोगों के प्रति अच्छे से जानकारी रखे और दे सकता है तो अबें हम हम लोग पहले बात करते हैं पंशायतीराज अधिमियम क्या हुआ पंचाइती रौज वास्था अधिनियम जो है यह 1992 के नाम से भी जाना जाता है पंचाइटी राज अधिनियम 1994 से नाम से जाना जाता है जो चोविस अपरेल निछ सो और मतिरल 93 से लागू हुआ था अब पंचायती राज अधिनियम 1992 के कुछ महत्पूर्ण बातें जो उस पे कही गई थी पहला नमबर क्या था कि ती अस्तरी पंचायत की स्थापना होगी मतलब जिस पे ग्राम पंचायत समीती और जिला परिशद होंगे और तूसरा नमबर SCST और OBC के लिए क्या हुआ उनकी जनसंक्या के अनुपात में सीटों का आरक्षण निधारित किया गया महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटों का आरक्षण किया गया जो कि अभी 50% तक हो गया है और पंचायतों की वित्ती सुधार के लिए राज वित आयोक का गठन किया गया हर पांच वर्स में पंचायतों का नीमित रूप से चुनाओ वा राज चुनाओ आयोक का गठन हुआ और ग्यारमी अनसूची के में सूची बद 29 विसेओं पर आर्थिक एवन सामाजिक न्याय के लिए योजनाओं तयार करके उन योजनाओं को क्यारविंद करवाया गया यह मतलब धरा तल पर यह यह योजनाओं लागू होनी चाहिए इसका निस्पादन कराना चाहिए यह होना चाहिए आधी वह सारे टॉपिक थे उस पर अब हम लोग बात करते हैं कि सरपंच के चुनाओं का चुनाओं होता कैसे है तो सरपंच का चुनाओं सबसे पहले क्या करते हैं चुनाओं गाओं की जनसंख्या के अनुपात में रोस्टर विवस्था के आधार पर SC ST OVC के लिए सीर्तियों का निर्धारन होता है सबसे वहीं बन सकता है जिस वर के लिए शीट सरपंच सीट आरख्षित की गई होगी जिस वर्स के लिए बत रोट और रोट रोस्टर के अधार पर हमतलब ये चलता रहता है कि एक साल जनरल के लिए सबस्वाइब करता है राज चुनाओ को संपार्यूत कराती है और ग्राम पंचायद की वोटर लिस्ट मेंसामिल मत आता जो होते हैं आप और हम तो रहां सर्पंच का प्रत्यक्ष्रूप से चुनाओं किया जाता है सबसे ज़्यादा दूरोड पाता है वही पंचायत वही सर्पंच बन जाते हैं अब सर्पंच पद के लिए कौन-कौन सी योगताई होनी चाहिए सर्पंच पद में क्या है उम्मिद्वार की कम से कम यून नताम आयू 21 वर्स से उपर ही होनी चाहिए अब उम्मिद्वार का नाम उसक्राम पंचायत सोची में होना चाहिए जहां से ओचुनाओं लड़ रहा है अब राज विधान मंडल द्वारा बनाए गए कानून के आधिन सर्पंच पंचायत का सदस निरवाचा नयोग होता है सरकारी करमचारी नहीं होना चाहिए सर्पंच बनने के लिए राज्यों में आठमी पास होना चाहिए लेकिन ये हर एक राज में नहीं है ऐसा सर्पंच चुनाओं के लिए अवश्यक दस्तावेच क्या क्या चाहिए नमांकन के समय कुछ जरूरी दस्तावेच होने चाहिए जो इस प्रकार है पहला आधार कार्ट, पिन कार्ट, मूल निवास प्रमान पत्र, पासपोर्ट साइज फोटो, मतदाता प्रहचान पत्र, आरक्षित जाती का प्रमान पत्र, सौचाले का सपत पत्र और प्रशासन द्वारा पुलिस प्रशासन द्वारा चरित प्रमान पत्र भी होना अस्तावेज लगाने पड़ते हैं, अब हम लोग बात करते हैं कि सरपंच के पास कौन कौन का अधिकार प्राप्त होते हैं, सरपंच का क्या क्या अधिकार होता है, तो ग्राम सभा तका ग्राम पंचायत की जो बैठक होती है, वो बैठक बुलाने का पूरा अधिकार उसके प पंचायत में आधिन कार्रत करमचारियों के निगरानी और का अथिकार भी उसे पासी रहता हां, और बहुत सारे अथिकार उसको प्राप्त Jakarta मुझा की सर्पंच के कार क्या हैं काहोंומ होता है जेतने भी काम होते रदेच सर्पंच में होता है गाउं के विकास के कार के जिमेदारी सरपंच की होती है कि गाउं में विकास होना चाहिए, पानी की सुविधा होना चाहिए, लाइट की सुविधा होनी चाहिए, रोट की सुविधा होनी चाहिए और S.T. के यह क्या है पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए भागिदारी सुनुशित करवाना और मन्रेगा जैसी योजनाओं का क्रियानवाय करवाना मतलब मन्रेगा वैगी सब काम वगएरा जो होता है इस सब क्रियानवाय भी सरपंच के द्वारा ही होता है गाउं में सांती विवस्था बनी रहे और गाउं के अंदर सारी विवस्थाओं का देख रेक करने की सारी जिम्मेदारी सरपंच की होती है बहुत ही जिम्मेदारी भरापद होता है यह और इसका निर्वाहन हर एक सरपंच को करना चाहिए बहुत सारी चीजें हैं यह सारी विवस्थाओं का कराना चाहिए उनको यह कराते हैं सरपंच देखा जाए तो यह बहुत बड़ी एक जिम्मेदारी होती है सरपंच के पास यह गाओं का क्योंकि मुखिया होते हैं और सरपंची होता है जो क्या होता है एक गाउं में सारे व्यक्तियों से मिलब सारे व्यक्तियों के वारे में अच्छे से जानकारी रखते हैं अच्छे से उनके वारे में उनकी इस्तिती परिस्तिती के वारे में अगवत रहते हैं वो सरकार को डाटा भी देते हैं कि क्या कैसे होता है यह सारी चीजे मुलब एक उसी के रूप पे चलता है सरपंची करते हैं आशा करता हूं कि वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई होगे धन्यवाद